तो finally दोस्तो Firebolt ने अपनी बहुत सारी R&D महीनों की research करने के बाद अपनी एक नई smart watch एक नया tech product launch कर दिया है जिसका नाम है Firebolt Snap अभी Amazon के ओपर इसकी काफी ज़दा hype बनाई जा रही है यहाँ पर कल से इसकी यहाँ पर pre booking शुरू होने वाली है 25 तारिक 27 तारिक 27 अगस को यहा Firebolt इसे यहाँ पर बोल रहा है first ever Cam watch अब यहाँ पर Cam watch यह जो नाम है यहाँ पर Firebolt ने जरूर से copyright इसको पर यहाँ पर ले लिया होगा अब यहाँ पर इसे Cam watch इसलिए बोला जा रहा है क्योंकि इस smart watch के अंदर आपको dedicated camera देखने को मिलता है जी हाँ यहाँ यहाँ पे camera भी आ Camera, Clarity X Camera यह देखने से तो photo ऐसा लग रहा है जैसे कोई बहुत ही बड़ी नई technology आप है Firebolt ने यहाँ पे launch कर दी है camera के अंदर smart watch के अंदर यहाँ पे और इसलिए Firebolt इसे बोल रहा है first ever Cam watch लेकिन आगर आप इस प्रोजेक्ट को ध्यान से देखते हो थोड़ी सी भी आप अप यहाँ पे बिक रही है बली आप बेलरूस के अंदर Amazon की website के ओपर देख लो USA की Amazon के ओपर भी यहाँ पे बिक रही है इवन इंडिया के अंदर भी आप इसे अल्रडी खरीज सकते हो काफी सारी Chinese vendors है website है जहाँ पे बिक रही है और Firebolt में यहाँ पे Firebolt Snap की pricing यहाँ पे रखी है इनिशली 5000 रुपे करीब आपको offer के साथ में आपके देखने को मिलेगी वैसे इसकी pricing आपे 6000 रुपे इससे भी सस्ते में same watch आपको बस Firebolt के नाम के विना देखने को मिल रही है तो यह कैसे हो सकता है मतलब Firebolt right first ever cam watch जबकि यह तो काफी महीनों से market के अंदर बिक रही है दड नहीं बनाई बिल्कुल बस इसके वपर इंडिया के अंदर थोड़ी बहुत यहाँ पे assembly करते हैं assembly के नाम पर अपने नाम की महार अपना इहां पर नाम इसके ओपर लगाते हैं वह भी इसलिए कर लेते हैं क्यूंकि government की scheme है PIL scheme के अंदर इंडिया के अंदर थोड़ी बहु प्राइंगे और बेच देंगे और इस तरीके से चल रहा है फॉर्स्ट एवर कैम वॉच मतलब की एंड्रोइड वॉच एक जिसके अंदर कैमरा देखने को मिलता है जो बोली वाली जनता है जो कि Amazon को पर डिरेक्ट लैंड करती है जाके उन्हें पता नहीं चीज होता वो तो फिर आपना पैसा यहां पर गुशा देती है एक तरह से बोलंगो वेस्ट कर देती है तो बात कर दें क्यों कर देती है खरीदनी चाहिए वह और यहां पर नहीं कर लेते हैं उससे पहले इसकी आपर यहां पर देखोगे उन्हें देखने से आपको फैसिनेट हो रहे होगे आपके वाई कितनी तगड़ी है मतलब इसका जो लुक है कितना तगड़ा है यहाँ पर जरसल सिर्फ यह CAD रेंडर से जो की कम्प्यूटर से बनाया जाते हैं जो है उसका बिल्ड बिल्कुल ही आपको अलग यहाँ पर देखने को मिलेगा अब यह जो चाइनीज वॉट जो इन उठा रखी है उसकी वीडियो आप यहाँ पर देख सकते हो आप इसके बाद डिस्प्ले की बात करने जाए तो 2.13 इंचीज का यहाँ पर आपको AMOLED डिस्प्ले के अंदर देखने को मिल जाएगा और इसके बाद यहाँ पर दो वेरियंट के तर यहाँ पर आने वाला है एक में आपको 2GB राम और 16GB की इंटरल स्टोरेज देखने को मिल ऐसा कुछ नहीं है सिर्फ यहाँ पर यह मिल्कुली चीप क्वाल्टी राम और रॉम यहाँ पर लगाई गई है उसके लावा यहाँ पर जो प्रोसेसर है इस वाच के अंदर 5W स्नाप के अंदर वह भी बाबा आदम के जमाने का यूनिसॉक स्पेट्रम का 28 नैनोमेटर का तो आप सोच सकते हो कितनी जाधा बैटरी खाएगा और कितना जाधा हीटप यहाँ पर इसी वजए से यहाँ पर बैटरी लगाई है वह वह थार एमेच की लगाई गई है समझ रहे हो एक स्मार्ट वॉच के लिए हजार एमेच की बैटरी बहुत जादा बड़ी हो जाते यहाँ पर 300-300 mmC बैटरी होगी जाज-जादा इतनी महेंगी बहुत के लिए लेकिन वहाँ पर इतनी बड़ी बैटरी लगाई को प्रॉसेसर इतनी जादा बैटरी खाता है और हीटप होता है इसके लाब है स्मार्ट वाट के अंदर आपको पूराना सामतलब कि 5-6 साल 4.2 कुछ ऐसा ही यहाँ पर देखने को मिलने वाला है अब यहाँ पर समसे बड़ा एक और पैन पॉइंट है इस फायर बॉल स्नाप का वह यह है कि यहाँ पर आपको स्मार्ट फोन कनेक्टिविटी देखने को नहीं मिलती है क्योंकि यहाँ पर लगता है भाई फिजिकल सि लेते हो तो यहाँ तो आप वाई-पाई से कनेक्ट करोगे इसे चलानी के लिए अपने फोन को होट्समोट हर टाइम आपको अन रखना पड़ेगा या जब भी चलाना है फिर वाई-पाई से कनेक्ट करके वाच को यहाँ पर चलाओगे या फिसके अंदर आप डेडिकेट पर चारज करो अपने फोन के अंदर तो आपको यह खर्चा भी आप बढ़ जाएगा वेरेस जो रियल स्मार्ट वाच होती है जैसे कि एपल की वाच हो गई या फिर यह सामसंग की गलेक्सी वाच सेवर हो गई इसके अंदर क्या होता है कि इसीम लंगती है और सेम नंबर क स्मार्ट वाच का फंक्शन होता है फिटनेस ट्रेकिंग वह भी यहां पर ठीक से काम नहीं करेगा त्यूंकि नॉन रिलाइबल आपको यहां पर सेंसर देखने को मिलने वाले हैं अब में कोश्चन आता है फायर बोल्ट ऐसा क्यों रहा है भाई तो भाई फायर बोल्ट ऐ अंदर फायर बोल्ट का जो नेट रिवेन्यू था वह वाई 2400 करोर्स था 2400 करोड सिर्फ इसी तरीके के प्रोड़क्स बेच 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 के चाइनीज रिबैच प्रोड़क्स बेच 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 के तो यह क्यों आर एंडी के उपर पैसा खर्च करेंगे सामसं जैसी कंपन सामसंग जैसी कंपनीज वेराज पायर बोल्ट जैसी कंपनीज इंडिया में सिर्फ चाइना से बल्क में मंगवाती हैं थोक में थफ्पा लगाती है और बेचती हैं अब लोग पुछाएंगे कमेंट सेक्शन में बोलेंगे यह वारंटी तो देते हैं जो हम चाइनीज खर बारे की सुचते हो वारंटी में तो प्रता नहीं आप कौन सा यहां पर माइंड सेट लेके बैठे हो तो दूर रही है इस तरह के साथ आपका पैसा बहुत मैनेज से कमाया हुआ है कहीं अच्छी जगह लगाईए अच्छी जगह इंवेस्ट कीजिए अगर आप खरीदने ह चाते हैं तो भाई थोड़ी पुरानी स्मार्ट वाच इस गेलेक्सी वोच 4 या फिर 6 वगर आप यहां पर खरीद सकते हो थोड़े से और पैसे उसके इंदर आपर इंवेस्ट करके वह फिर भी एक बैटार ऑप्शन रहेगा इस आपको एक रियल स्मार्ट वाट्स तो दे आपकल वाई एंद तेक केर